Hello student, welcome to Mybook Lo channel. My name is Vikas Srivastava. आज हम लोग class11 geography की बुक से CHAPTER13 WATER स्टार्ट करने जा रहे हैं। इस चैप्टर को स्टार्ट करने से पहले आइए हम देख लेते हैं कि किन किन टॉपिक्स पे हम यहाँ डिस्कशन करेंगे। First topic will be hydrological cycle, relief of the ocean floor, division of ocean floor, continental shelf, continental slope, deep sea plain, ocean deep और trenches, minor relief features, mid oceanic ridge, sea mount, submarine canyon, water guyots, atoll, temperature of ocean water, factor affecting temperature distribution, horizontal and vertical distribution of temperature, salinity of the ocean water, horizontal distribution of salinity, vertical distribution of the salinity. इन सभी टॉपिक्स में हम क्लास के ड्यूरेशन पे डिस्कशन करेंगे। चैप्टर को हम एक ब्यूटीफुल कोट से स्टार्ट करते हैं। The beautiful thing about learning is that no one can take it away from you. बहुत ही अच्छी कोट है कि लर्निंग की सबसे खास बात, सबसे सुंदर बात यह है कि इसे कोई भी आपसे छीन नहीं सकता। बाकी चीज़ें आपसे छीनी भी जा सकती हैं, मगर लर्निंग ऐसी चीज़ है जिसको कोई भी नहीं छीन सकता। जब आप किसी एग्ज़ाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो उस ड्यूरेशन में, उस जर्नी में आप जिन भी चीज़ों को सीखते हैं, फर्स्टली तो वो एग्ज़ाम में काम आएँगी और प्लस अगर आपको प्रैक्टिकल नॉलेज भी है उसका तो आगे आने वाले समय में वो आपके बहुत ज़्यादा काम आने वाली है। तो पर डे कुछ ना कुछ नया सीखते रहिए। आइए अब हम अपने चैप्टर को स्टार्ट करते हैं। चैप्टर स्टार्ट हो रहा है हाइड्रोलॉजिकल साइकिल से। हाइड्रोलॉजिकल साइकिल क्या है? आप सभी जानते हैं कि water is a cyclic resource. Okay, जैसे कि हम इसको यूज करते हैं, फिर ये नलियों के द्वारा नदियों में, नदियों से फिर सागरों में, इस तरीके से, और फिर कंडेंसेशन प्रोसेस, रेन, ये सारी चीजें होती रहती हैं जो एक साइकिल क्रिएट कर देती हैं। ठीक है, water also undergoes the cycle from the ocean to the land and land to the ocean, इस तरीके से चलता रहता है। जैसे कि यहाँ पे आप समझ सकते हैं, अगर ये ओशन यहाँ पे, ठीक है, इवापोरेशन हुआ तो उसकी, अ, इवापोरेशन से धीरे धीरे कलेक्शन से कंडेंसेशन, ठीक है, ड्रॉपलेट्स का कलेक्शन, क्लाउड, क्लाउड कंडेंसेशन, फिर ये कहीं जाके दूर जाके प्रेसिपिटेशन होगा, ठीक है, फिर ये प्रेसिपिटेशन से जो पानी की धाराएँ हैं ये किसी बड़ी नदी में जाकर मिलेंगी, ठीक है, और फिर वो नदियों का पानी धीरे धीरे फिर सागर में आकर मिल जाएगा। ठीक है, इवापोरेशन केवल ओशन से नहीं, अ, इवापोरेशन आपके इस तरीके से रिजर्वर से भी होते हैं और सॉइल से भी होता है, वेजिटेशन से भी होता है, ठीक है, ट्रांसपिरेशन, और इस तरीके से लेक वगैरह है वहाँ से भी होगा।
फिर उस, उसके बाद प्रेसिपिटेशन से फिर सरफेस रन ऑफ होगा, धीरे धीरे ये पानी की जो नलिकाएँ हैं इससे पानी बड़ी नदी में मिलेगा जाके, वाटर टेबल जनरेट होगा, रिवर बनेगी, फ्लो होगा, ठीक है। कुछ वाटर पर्कुलेशन के माध्यम से अर्थ पे वापस अंदर चला जाएगा, ओके, और कुछ ग्राउंड वाटर फ्लो होके फिर ओशन में आके मिल जाएगा, ओके। इस तरीके से साइकिल, ये साइकिल ये बनी होती है, ठीक है जी, इस तरीके से आप समझ सकते हैं। तो ये चलती रहती है, इसी को हम हाइड्रोलॉजिकल साइकिल कहते हैं। Component and process of water cycle, component क्या है और उसकी प्रोसेस क्या है। जैसे कि वाटर स्टोरेज इन ओशन, अगर वाटर का स्टोरेज ओशन में है तो एवापोरेशन के माध्यम से, ठीक है, हवा में मिक्स होके वाटर ड्रॉपलेट्स क्लाउड का फॉर्म कर देंगी, क्लाउड फिर प्रेसिपिटेशन के माध्यम से किसी अन्य जगह पे उस पानी को गिराएगा और फिर वहाँ से धीरे धीरे नदियों के माध्यम से फिर वो ओशन में आके मिल जाएगा, ठीक है। या वाटर अगर एटमॉस्फेयर में मौजूद है तो कंडेंसेशन से फिर प्रेसिपिटेशन से, जैसे कि आपने यहाँ पे देखा कंडेंसेशन होगा फिर उसके बाद वो कहीं जाके प्रेसिपिटेट होगा, okay. Now water storage in ice and snow form, अगर इस तरीके से वाटर स्टोरेज है तो क्या होगा, स्नो मेल्ट होगी, run off to the stream, इस तरीके से आप देख सकते हैं इस फिगर में। अगर सपोज that यहाँ पे कहीं पे बर्फ भी जमी हुई है तो सन रेज से की वजह से ये धीरे धीरे मेल्ट होगी और मेल्ट होके ये पानी में कन्वर्ट होकर नदियों में, तालाबों में या झीलों में जाकर मिल जाएगा, okay. Now surface run off जो मैंने अभी आपको दिखाया, stream flow, fresh water storage, infiltration, ठीक है। ग्राउंड वाटर स्टोरेज ये आप देख सकते हैं, ये ग्राउंड वाटर है, ठीक। कुछ स्टोरेज हो जाएगा अंदर जिसको हम बाद में ड्रिलिंग के माध्यम से बाहर निकाल के यूज में लाते हैं, और कुछ अंदर ही अंदर ये ओशन में जाके मिल जाता है, okay. Ground water discharge springs. Now about 71% of the planetary water is found in the ocean. या आप सभी लोग जानते हैं 71% वाटर जो है अर्थ पर वो ओशन में मौजूद है, बाकी का rest of the other sources से में है कलेक्शन उसका। Remaining is held as a fresh water in glacier, ice cap, groundwater resource, lakes, soil moisture, atmosphere, streams and within life. ठीक है, हमारी बॉडी के अंदर भी मौजूद है, वो सब चीजें इंक्लूड होंगी। रेस्ट ऑफ द 29% कहाँ कहाँ मिलेगा आपको? आइस कैप में, ग्लेशियर में, ग्राउंड वाटर सोर्सेज में, लेक्स में, soil moisture, atmosphere, streams and within life में।
59% के आसपास जो वाटर है that falls on the land return to the atmosphere, ठीक है, प्रेसिपिटेशन के माध्यम से जो, अ, पानी गिरता है उसका 59% of water fall on land return to the atmosphere, फिर वापस एटमॉस्फेयर में चला जाता है थ्रू इवापोरेशन के माध्यम से। ओके, ओवर ओशन, जैसा कि मैंने आपको फिगर दिखाया था, as well as other places. ये यहाँ पे नोट करने वाली बात है कि the renewable water on the earth is constant while demand is increasing tremendously. जो रिन्यूएबल वाटर है, सोर्स है, जिनको पीने में यूज किया जा सकता है, वो बहुत ही लिमिटेड है, ठीक है, या अन्य एक्टिविटी में यूज किया जा सकता है। फ्रेश वाटर बहुत ही लिमिटेड है, मगर उसके बावजूद भी जनसंख्या बढ़ने की वजह से उसकी डिमांड पर डे बढ़ती चली जा रही है। This led to the water crisis, जिसने आज हमें इस स्टेज पे लाकर खड़ा कर दिया है जहाँ पे वाटर क्राइसिस की सिचुएशन क्रिएट हो गई, ठीक है, वर्ल्ड के और भी जगह पर। जैसे कि आपने रिसेंटली ये न्यूज़ में देखा होगा डे जीरो के बारे में, ठीक है, जो कि केप टाउन में घोषित हुआ था, क्योंकि वहाँ पे वो पानी बिल्कुल ही खत्म हो गया था, लगभग ना के बराबर था। वहाँ पे जो फ्रेश वाटर था, जो यूज में, डेली यूज में आती था वाटर, वो नहीं बचा था। इस कारण से वहाँ पे की सरकार ने बहुत सारे ऐसे कदम उठाए जिससे कि पानी को बचाया जा सका और फिर से वहाँ पे जो लाइफ साइकिल है वो कॉन्टिन्यूअस स्मूथ वे में चलना चालू हो गए। मगर हमें इन सब जगहों से ये सीख लेनी चाहिए कि ये स्थिति हमारे देश में ना हो, तो वाटर वेस्टेज जितना कम हो सके प्लीज कम कीजिए। Relief of the ocean floor, अब ओशन फ्लोर के डेप्थ में जाएँगे हम और जितनी भी उसके, अ, टोपोग्राफी है उसके बारे में समझेंगे। यहाँ पे जियोग्राफर ने डिवाइड किया है oceanic part of the earth into 5 oceans. क्या? पैसिफिक हो गया, अटलांटिक हो गया, इंडियन हो गया, सदर्न ओशन होगा और आर्कटिक हो गया, ठीक है। इस तरीके से 5 ओशन बॉडी में जियोग्राफर ने इनको डिवाइड किया है। उसके बाद अब हम, अ, ओशन की डिवीजन हो गया, अब ओशन की डेप्थ में जाएँगे। Ocean floor can be divided into 4 major division. Ocean floor को 4 मेजर डिवीजन में डिवाइड किया गया है, जैसे कि continental shelf, continental slope, deep sea plain and oceanic deeps. Okay, ये मैं आपको एक फिगर दिखा देता हूँ। इस तरीके से आप यहाँ पे देख सकते हैं, ठीक है। कॉन्टिनेंटल शेल्फ, स्लोप, ये सारी चीजें यहाँ पे बताई गई हैं। नाउ <clears throat> सबको हम वन बाय वन डिस्कस करेंगे। Beside this division there are also major and minor relief. इसके बावजूद भी ये तो मेजर है, ठीक है, माइनर रिलीफ भी है ओशन फ्लोर में, जैसे कि रिज हो गए, हिल्स हो गए, सी माउंट्स हो गए, ग्यॉट्स हो गए, ट्रेंचेस हो गए, कैनियंस हो गए, इन सभी के बारे में भी हम यहाँ पर डिस्कशन करेंगे। सबसे पहले आते हैं हम कॉन्टिनेंटल शेल्फ पे। ये आप देख सकते हैं कॉन्टिनेंटल शेल्फ जी, ठीक है, ये पोर्शन कॉन्टिनेंटल शेल्फ में। Is extended margin of each continent occupied by relatively shallow seas and gulf, मतलब कि ज्यादा डीप नहीं रहेगा, बहुत ही पास में रहेगा। देखिए इस तरह कॉन्टिनेंटल शेल्फ इसमें भी है, वन बाय वन मैं समझाऊँगा। ठीक, ये आपको यहाँ पे स्टीप स्लोप देखने को मिलेगी, मगर यहाँ पर जो है वो ज्यादा गहराई नहीं है। ठीक है, इसी को हम कॉन्टिनेंटल शेल्फ कहते हैं। यहाँ पे कॉन्टिनेंट होगा और आप ये कह लीजिए कि सी से और कॉन्टिनेंट से का बीच का कनेक्टिंग एरिया बिल्कुल स्टार्टिंग से, ठीक है, कॉन्टिनेंट से स्टार्ट होने वाला सी का पोर्शन आप कह सकते हैं continental shelf. Now shelf is typically end at a very steep slope. आप यहाँ देख सकते हैं कि स्टीप स्लोप, जैसे ही ये स्टीप हो रहा है, खड़ी खड़ी खाई आ रही है, उससे पहले ही शेल्फ खत्म हो जाता है और यहीं तक मिलेगा, या इसी पोर्शन को हम कॉन्टिनेंट शेल्फ कहते हैं। कार्डा शेल्फ ब्रेक, यहाँ पे शेल्फ ब्रेक हो गया इस जगह पे, यहाँ पे, क्योंकि यहाँ से स्लोप बहुत स्टीप होने लगी। ठीक है, इसको हम शेल्फ ब्रेक कह सकते हैं, ये देखिए। ठीक है, now the average width of the continental shelf is about 80 kilometre. जो आपको चौड़ाई, अ, एवरेज मिलेगी कॉन्टिनेंटल शेल्फ की वो 80 किलोमीटर के आसपास होगी। ठीक है, शेल्फ बहुत जगह एब्सेंट रहता है और बहुत ही जगह बहुत ही नैरो रहेगा। ठीक है, क्योंकि ज-, आप, अ, टोपोग्राफी, अ, हर एक जगह की अलग-अलग होती है। ओके, जैसे कि coast of Chile and west coast of Sumatra, Chile और सुमात्रा की वेस्ट कोस्ट की बात करें तो हम वहाँ पे कॉन्टिनेंटल शेल्फ बहुत ही सकरा होगा, नैरो होगा। ठीक, और जबकि साइबेरियन शेल्फ की बात करें इन आर्कटिक ओशन, यहाँ पे जो, अ, कॉन्टिनेंटल शेल्फ होगा वो लार्जेस्ट होगा, ठीक है, ऑफ the world, जो कि 1500 किलोमीटर की विड्थ का होगा, बहुत ज्यादा है। ठीक है, the depth of the shelf also varies. भाई मैंने आपसे बताया कि टोपोग्राफी अलग-अलग जगहों की अलग-अलग हो सकती है, शेल्फ कहीं पे ज्यादा गहरे हो सकते हैं, कम कहीं पे कम भी गहरे हो सकते हैं। ओके, जैसे कि 30 मीटर इन सम एरिया और कुछ एरिया में 600 मीटर तक भी हो सकते हैं। ओके, ये शेल्फ, ओके, इस पोर्शन की बात करें हम ना, <clears throat> आगे बढ़ते हैं। कॉन्टिनेंटल स्लोप क्या है? कॉन्टिनेंटल स्लोप कॉन्टिनेंटल शेल्फ और ओशन बेसिन को कनेक्ट करती है। ये देखिए आप यहाँ, ये, ये है कॉन्टिनेंटल स्लोप, ये पोर्शन। तो ये बेस और कॉन्टिनेंटल शेल्फ को कनेक्ट करने वाले पोर्शन को हम कॉन्टिनेंटल स्लोप कहते हैं। ओके, ब्लैक से समझ लीजिए, ये पोर्शन, ये बेस हो गया। Canyon and trenches are observe in this region. इस रीजन पे आपको कैनियन और ट्रेंचेस मिलेंगे।
ये ट्रेंचेस, डीप सी ट्रेंचेस, ठीक है, ये डीप सी ट्रेंचेस हैं। कैनियन भी दिखा दूँगा मैं आपको इसी जगह पे। ये देखिए सबमरीन कैनियन। तो इस कनेक्टिंग स्लोप में भी कहीं पर आपको इस तरह के कैनियन मिलेंगे। ये कॉन्टिनेंट स्लोप है क्योंकि सेल्फ ऊपर है, बेस ये है और इसके बीच के पोर्शन को कॉन्टिनेंटल स्लोप कहते हैं। यहीं पे आपको देखिए कैनियन देखने को मिल रहा है, ठीक है ना। Deep sea plain, deep sea plain आप जानते हैं, ठीक है, deep sea plain ना are gently sloping area of the ocean basin. These plain are covered with fine grain sediment like clay or silt. ठीक है, ये जेंटली स्लोपिंग एरिया है जी। यहाँ पे कहीं पे अगर दिखने को मिल जाए आपको, ठीक है, deep sea plain, deep sea plain, ये डीप सी ट्रेंचेस हैं। ओके, चलिए मैं ऐसे समझा देता हूँ। ये पोर्शन, ठीक है, ये डीप सी प्लेन है, बहुत ही हल्की सी टिल्ट आपको देखने को मिलेगी। ओके, वेरी जेंटली स्लोप होगा, बहुत ही स्टीप नहीं, सीधा सीधा नहीं, जेंटल स्लोप। ओके, हाँ, और यहाँ पे आपको क्ले और सिल्ट देखने को मिलेंगे। ओशनिक डीप, डीप्स और ट्रेंचेस वो मैंने आपको यहाँ पे दिखा दिया है। डीप सी ट्रेंचेस रफ कर देता हूँ मैं इसको एक बार। हम्म, ये देखिए डीप सी ट्रेंचेस ये है। This area deepest part of the ocean, सबसे गहरा भाग है, ठीक है। यहाँ पे स्टीप साइडेड मिलेंगे और नैरो बेसिन होगा। आप यहाँ पे देख सकते हैं कि स्टीप साइडेड, सीधी सीधी खड़ी है साइड, और नैरो बेसिन होगा, बहुत ही सकरा, ठीक, तिरछा जाएगा नीचे की तरफ। ये, अ, तीन से पाँच kilometre, three to five kilometre deeper हो सकता है then surrounding ocean floor. Ocean floor के सराउंडिंग मतलब मीन्स यहाँ से ये ओशन फ्लोर अगर हम समझे तो इससे भी तीन से पाँच किलोमीटर नीचे। ओके, आप समझ रहे हैं डेप्थ में जा रहा है तो स्वाभाविक सी बात है तीन से पाँच किलोमीटर तक रेंज है इसकी। <clears throat> माइनर रिलीफ फीचर्स पे आ जाते हैं, ये सब मेजर थी, माइनर पे आ जाते हैं। मिड ओशनिक रिज, ये मैं आपको दिखा सकता हूँ, ये देखिए ये मिड ओशनिक रिज है। ओके जी, क्या डिफरेंस है? Is composed of two chain of mountain separated by large depression. ये देखिए ये टू रेंज है, ये एक ये रेंज है माउंटेन की और एक ये रेंज है और सेपरेटेड है यहाँ से, इसी को हम मिड ओशनिक रिज कहते हैं।
Iceland a part of mid Atlantic ridge, ये सब इसको हम मिड अटलांटिक रिज या आइसलैंड आप कह लीजिए कि उस एक एग्जाम्पल है, ओके, मिड ओशनिक रिज का, जो कि मिड अटलांटिक रिज में मिलेगा आपको, a part of the mid Atlantic ridge. Sea mount की बात करें तो ये एक तरीके के माउंटेन ही है with pointed summit rising from the sea floor that does not reach the surface of the ocean. ठीक है, ऊपर तक तो आते हैं मगर सरफेस तक नहीं पहुँचते सी के। ये देखिए, ये देखिए सी माउंट, ओके, ऊपर तक तो आ रहे हैं मगर सरफेस देख रहे हैं कितनी दूर है इससे। ठीक है, <clears throat> now sea mount are volcanic in in origin, मतलब कि बहुत सारे वॉल्केनिक इरोजन होते हैं, उसे की वजह से ये इस तरीके के सी माउंट बन जाते हैं सी के अंदर। एग्जाम्पल आप ले सकते हैं हवाई आइलैंड का in Pacific Ocean. <clears throat> Okay, Pacific Ocean, ये हवाई आइलैंड यहाँ पे इस जगह पे कहीं पे है। ओके ना सबमरीन कैनियन की बात करें हम हम तो submarine canyon, these are a deep valley, बहुत ही गहरी वैली होती है, some comparable to Grand Canyon of the Colorado River. Colorado River की अगर हम बात करें उसके पास आपको ग्रैंड कैनियन मिलेगा, वो सबमरीन कैनियन का एग्जाम्पल, या हडसन कैनियन कह सकते हैं, इस जगह पे मिलते हैं सब। ठीक है, हडसन बे यहाँ पे, इसी के पास में आपको कैनियन भी मिलेगा। ओके, ये एग्जाम्पल हो गए इसके। ग्यॉट्स क्या है? It is a flat topped sea mount. Flat topped sea mount, sea mount तो है मगर इनका टॉप कैसा है? फ्लैट है। देखिए मैं आपको दिखा देता हूँ जी, देखिए इनसे हालाँकि इसके कंपैरिजन में इसकी हाइट ज्यादा है मगर फ्लैट टॉप है। ठीक, ये भी सरफेस तक नहीं पहुँचते, सरफेस से नीचे ही रहेंगे, और टॉप कैसा रहेगा? फ्लैट रहेगा। ठीक, एटॉल क्या है? ये लो आइलैंड है, found in tropical ocean, consist of coral reef surrounding a central depression. ये देखिए कोरल रीफ, ये चारों तरफ इसके कोरल रीफ और सराउंडिंग अ डिप्रेशन, ये डिप्रेशन एरिया है। Okay, now it may be a part of sea और sometime from enclosing a body of fresh brackish और हाईली सलाइन वाटर। ठीक है, यहाँ पे क्या हो सकता है, ये सी का या लैगून का पार्ट हो सकता है, और sometime enclosing a body of fresh brackish और highly saline water. Fresh water भी हो सकता है यहाँ पे, ब्रैकिश वाटर भी हो सकता है। ठीक है, जिसको ये कोरल रीफ सराउंडेड है। अब टेम्परेचर की बात कर लेते हैं of the ocean water. The process of heating and cooling of the ocean water is slower than land, ये आप जानते भी हैं, मैं इससे प्रीवियस चैप्टर में ये बात बता भी चुका हूँ कि जो ओशन वाटर है वो देरी से गर्म होता है और देरी से ही ठंडा भी होता है।
जो फैक्टर हैं जो इसके टेम्परेचर को अफेक्ट करेंगे उनके बारे में जान लेते हैं, जैसे कि लैटिट्यूड। अगर आप लैटिट्यूड की बात करें, temperature of the surface water decrease होता है जैसे जैसे हम इक्वेटर से पोल की तरफ जाते हैं, ठीक है, क्योंकि जो इंसुलेशन है वो भी आप जानते हैं पोल वार्ड जाने पर क्या होता है, डिक्रीज होता है। अगर इस तरीके से हम अर्थ लें और ये इस तरीके से लैटिट्यूड करें रफली, ठीक है, तो जैसे जैसे ऊपर की तरफ जाएँगे वैसे वैसे टेम्परेचर क्या होगा, कम होता जाएगा, ठीक है, पोलवर्ड, क्योंकि इंसुलेशन यहाँ पर कम होता है, इंसुलेशन मीन्स हीट जो सन से आती है अर्थ पे। या तो फिर अनइक्वल डिस्ट्रीब्यूशन हो लैंड एंड वाटर का, जैसे कि ओशियन जो कि नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में है वो हीट ज्यादा रिसीव करेगा, क्योंकि क्या होगा, there contact with larger extent of land. आप जानते हैं कि नॉर्दर्न हेमिस्फीयर पर यहाँ पे लैंड ज्यादा है कंपेयर टू द सदर्न के, ओके, तो आप जानते हैं कि लैंड जल्दी गर्म होते हैं, जल्दी गर्म होंगे उनके कांटेक्ट में आने वाले सी या ओशन भी गर्म हो जाएँगे क्योंकि विंड चलती है, ठीक है। और जबकि कंपैरिजन में साउदर्न हेमिस्फीयर के जो ओशन है वो कम गर्म होते हैं क्योंकि उनके कांटेक्ट में आने वाले लैंड कम है, लैंड एरिया कम है हेमिस्फीयर पे, इस वजह से यहाँ का टेम्परेचर कम रहता है। और विंड भी कारण हो सकती है। <clears throat> पहला कारण latitude, second unequal distribution of land and water, third prevailing wind. Wind जो ब्लो होती है from land toward the ocean drive warm surface water away from the coast, resulting in upwelling of cold water from below, ठीक है। अगर हम इस तरीके से कॉन्टिनेंट की बात करें, उसके कांटेक्ट में आने वाला ये सी, ठीक है, तो यहाँ से गर्म हवा चलेगी, गर्म हवा चलेगी तो ऊपर की सरफेस की वाटर को क्या कर देगी, गर्म कर देगी। गर्म करने की वजह से ये हल्का हो जाएगा, हल्का होकर जब ये नीचे जाएगा तो ठंडा पानी ऊपर की तरफ आ जाएगा, ओके, अपवेलिंग कहते हैं जिसको हम, from the below. It result into a longitudinal variation in temperature. इस तरीके से हम लॉन्गिट्यूडनल वेरिएशन देखते हैं टेम्परेचर में, ठीक है। जबकि इसी के विरोध में या विरुद्ध onshore wind pile up warm water near the coast and this raise the temperature, ठीक है। ये अभी जैसे कि मैंने आपसे बताया है कि अगर ठंडी, अ, एयर चलेगी, विंड चलेगी तो पानी ठंडा हो जाएगा, ठीक है, तो भारी होके ठंडा हो, होने के बाद हैवी होके वो नीचे की तरफ जाएगा, वार्म वाटर ऊपर आ जाएगा। अगर यहाँ से वार्म में विंड चल रही है तो ऊपर का पानी गर्म होके हल्का होके वो फिर क्या हो जाएगा, मूव हो जाएगा और नीचे से फिर ठंडा पानी ऊपर आ जाएगा, ठीक है, ये चीज है। तो इस तरीके से सर्कुलेशन होता रहता है कॉन्टिन्यूअसली, ठीक है। The wind blow from the land toward the ocean drive warm surface water away from the coast, resulting the upwelling of cold water from below, ठीक है। विंड जो ब्लो होती है from the land toward the ocean, Drive warm surface water away, क्योंकि यहाँ से वार्म एयर चल रही है तो ये जो हल्का गर्म होके हल्का हो गया इसको अवे दूर ले जाएगी, जिसकी वजह से ठंडा पानी जो आए वो ऊपर आ जाएगा। ठंडा पानी ऊपर आने को हम अपवेलिंग ऑफ कोल्ड वाटर कहते हैं, ठीक है। तो ये इस तरीके से हमें लॉन्गिट्यूडनल वेरिएशन देखने को मिलता है टेम्परेचर में भी ओशन के। अभी मैं समझाऊँगा वन बाय वन, ठीक है। इस तरीके अगर हम ओशन की डेप्थ को कंसीडर करें तो ऊपर का पानी गर्म, नीचे का ठंडा पानी क्या होगा, ऊपर की तरफ आ जाएगा, ठीक है। और जबकि इसी के विरोध में on shore wind pile up warm water, ठीक है, क्या होता है कि अगर इस डायरेक्शन से गर्म हवा चल रही है तो ये गर्म पानी लाएगी, कोस्ट पे लाके इकट्ठा कर देगी, ठीक है, जिसकी वजह से यहाँ कोस्टल एरिया का टेम्परेचर क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा, ओके। और फिर वो क्या होगा कि उसकी जगह लेने के लिए ठंडा वाटर फिर मूव करेगा। ओशन करंट आप जानते होंगे कि warm ocean current, cold ocean current, okay. Warm ocean current raise the temperature in cold area, colder area, और जो कोल्ड करंट होगी वो क्या करेगी, डिक्रीज करेगी टेम्परेचर को इन वार्म ओशन एरिया से, ठीक है। वार्म ओशन करंट क्या करेगी, raise the temperature of cold area, ठंडे एरिया का टेम्परेचर बढ़ा देगी, जबकि कोल्ड करंट क्या करेगी, वार्म ओशन एरियाज का टेम्परेचर कम कर देगी। मतलब कि मेंटेन करते रहते हैं, ठंडी जगह है गर्म पानी पहुँचा गर्म कर दिया, गर्म जगह है ठंडा पानी पहुँचा ठंडा कर दिया, ठीक है। जैसे कि गल्फ स्ट्रीम जिसको हम वार्म करंट कहते हैं, raise the temperature near the ocean east coast of North America, Northern America का ईस्ट कोस्ट ये देखिए ये इधर पे चलती है Gulf Stream, okay, northern east portion. और अगर हम बात करें वेस्ट कोस्ट की, यूरोप के, ठीक है, क्या करेगी Gulf Stream northern east means North America के ईस्टर्न पोर्शन को गर्म कर देगी और वेस्टर्न कोस्ट ऑफ यूरोप, ये देखिए यूरोप के वेस्टर्न कोस्ट को गर्म कर देगी, ठीक है, यहाँ पे गल्फ स्ट्रीम। और जबकि लैब्राडोर जो कोल्ड करंट है वो टेम्परेचर को लो कर देगी north east coast of the North America. जब लैब्राडोर चलेगी वो तो north east coast of North America को क्या कर देगी, जो कोस्टल एरिया है उसको ठंडा कर देगी, ठीक है। नॉर्थ ईस्ट की बात कर रहे हैं यहाँ, ये लैब्राडोर सी है, यहीं पे लैब्राडोर।
ओके, तो गल्फ स्ट्रीम गर्म कर देगी नॉर्थन अमेरिका को, ठीक है, और जबकि कोल्ड करंट लैब्राडोर वो ठंडा कर देगी नॉर्दर्न नॉर्थ ईस्ट कोस्ट को नॉर्थ अमेरिका की। ओके, एक बहुत ही कॉमन सी चीज है कि जो इनक्लोज्ड सी होते हैं, सपोज that ये सी है, इसके चारों तरफ लैंड एरिया है, ठीक है, इस तरीके से इन लो लैटिट्यूड, ठीक है, लो लैटिट्यूड, हाई लैटिट्यूड में नहीं, लो लैटिट्यूड में रिलेटिवली हायर टेम्परेचर आपको देखने को मिलेगा या फील करने को मिलेगा then the open sea. Okay, low latitude में जो इनक्लोज्ड सी है वहाँ का टेम्परेचर हायर होगा ओपन सी के कंपैरिजन में, और जबकि इनक्लोज्ड सी हायर लैटिट्यूड, ऊपर के लैटिट्यूड में इनक्लोज्ड सी है तो वहाँ का टेम्परेचर कम होगा ओपन सी के कंपैरिजन में, ठीक है, क्योंकि हीट क्या होती है वो मीन्स ये कह लीजिए कि ट्रांसफर नहीं हो पाती, जिस कारण से अदर ओपन सी के कंपैरिजन में यहाँ का टेम्परेचर जो लो लैटिट्यूड में क्लोज सी होंगे हाई होगा, और जबकि हायर लैटिट्यूड में क्लोज सी का टेम्परेचर लोअर होगा comparison to the open sea. अगर इसके पास में ओपन सी मिल रहा है, ठीक है, तो यहाँ का टेम्परेचर अगर लो लैटिट्यूड पे है ये उस सी, ठीक है, तो यहाँ का टेम्परेचर क्या होगा, हाई होगा कंपेरिजन टू दिस टेम्परेचर। अगर यहाँ का टी वन कंसीडर करें, यहाँ का टी टू कंसीडर करें, तो इसके कंपेरिजन में टी वन हाई होगा। जबकि हाई लैटिट्यूड में ऊपर चले जाए और क्लोज सी है तो वहाँ का टेम्परेचर लो होगा comparison to the open sea. Okay, horizontal and vertical distribution देख लेते हैं टेम्परेचर का। Boundary region between the surface water of the ocean and deeper layer, ये सारी डिस्कस करेंगे। प्रोफाइल्स होता बाउंड्री रीजन, बाउंड्री रीजन ये इस तरीके से, ठीक है, boundary region, boundary region between surface water of the ocean and deeper layer, जो डीपर लेयर है वो और सरफेस वाटर है वो उसके बीच की बाउंड्री, ठीक है, यूजुअली, uh, अराउंड 100 टू 400 मीटर, 100 से 400 मीटर के बीच में, अगर हम इधर 100 मीटर और ये 400 मीटर के बीच में। Extended several hundred of the metre downward this boundary region, हाँ काफी नीचे तक और भी गए हैं। अब यहाँ से आप देखेंगे कि where there is a rapid decrease of temperature, यहाँ से आपको देखने को मिलेगा इस तरीके से कि बहुत ही तेजी से टेम्परेचर गिरा, ठीक है, इस तरीके से बहुत ही तेजी से टेम्परेचर गिरा है। इसी बाउंड्री को हम थर्मोक्लाइन बाउंड्री कहते हैं, जहाँ से टेम्परेचर रैपिडली गिरता है, बहुत ही तेजी से गिरता है, उसको हम थर्मोक्लाइन बाउंड्री कहते हैं। जबकि about 90% of total volume of water is found below the thermocline. Thermocline से नीचे मिलता है 90% ऑफ वाटर, 10% वाटर ही ऊपर मिलेगा, ठीक है, और 90% वाटर थर्मोक्लाइन लाइन के नीचे मिलेगा ये, ठीक है। ये यहाँ पे रैपिडली 100 से 400 मीटर, फिर उसके बाद भी गिरेगा यहाँ तक 1000 मीटर, फिर बहुत ही धीरे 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 टेम्परेचर गिरता है, इतनी रैपिड आपको देखने को नहीं मिलेगी। ओके, ये सीधे सीधे रैपिडली गिरा टेम्परेचर, फिर धीरे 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 ग्रेजुअली फिर गिरता चला गया, फिर और स्लो हो जाएगा। ओके, तो 90% थर्मोक्लाइन से नीचे, थर्मोक्लाइन के ऊपर केवल 10% वाटर मिलता है आपको। This zone temperature approach 0 degree C. Okay, इनको तीन लेयर में डिवाइड किया गया है from the surface to bottom. First layer represent the top layer, warm ocean water about, uh, 500 metre thick with the temperature ranging 20 to 25 degree C. ठीक है, 20 टू 25 डिग्री सी के मध्य में मिलेगा यहाँ पे टेम्परेचर, 100 से 500 कह लें या 0 से 500 कह लें। तो ये फर्स्ट लेयर हो गई। जबकि सेकेंड लेयर जिसको हम थर्मोक्लाइन कहते हैं, जो कि फर्स्ट लेयर के नीचे होगी, यहाँ पे आपको रैपिडली टेम्परेचर गिरते हुए दिखेगा तेजी से। ये देखिए 20, 16, 12, 8, 4, ठीक है, 500 से 1000 में रैपिडली गिर गया टेम्परेचर, और 500 से 1000 मीटर जो मैंने आपको थिकनेस दिखाई है इसकी, ये देखिए, ठीक है। नाउ जो थर्ड लेयर है वो बहुत ही ठंडी होगी और extended up to the deep ocean, ये आप देख सकते हैं, ये थर्ड लेयर है, ये और नीचे तक जाएगी, बहुत नीचे तक 4500 मीटर गहराई तक जा सकती है। आर्कटिक और अंटार्कटिका सर्किल में आपको मिलेगी third layer. Basically surface temperature क्या होगा, are close to 0 degree C and so the temperature change with depth is very slight. फिर धीरे धीरे बहुत ही मीन्स टेम्परेचर गिरने लगेगा। पहले तो आपको सरफेस पे यहाँ पे 0 डिग्री के आसपास मिलेगा, ठीक है, उसके बाद फिर और कम होता चला जाएगा टेम्परेचर धीरे धीरे। ये तीन लेयर है, फर्स्ट दिस, सेकेंड दिस और थर्ड दिस। फर्स्ट, सेकेंड और ये थर्ड।
नाउ आगे समझ लेते हैं इन चीजों को। The average temperature of the surface water of ocean is 27 degree. जो एवरेज होता है टेम्परेचर सरफेस वाटर का ओशन की वो 27 डिग्री होता है, जो कि धीरे-धीरे गिरता है, ठीक है, इक्वेटर से टुवर्ड पोल की तरफ, ठीक है। इक्वेटर से पोल की तरफ जाएँगे आप तो फिर ये और धीरे-धीरे गिरना चालू हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे आसपास आपको 27 मिलेगा, इससे पोल की तरफ जाएँगे तो और कम हो जाएगा। जो रेट है टेम्परेचर की गिरने का और लैटिट्यूड का इंक्रीज होने का, भाई ऊपर जाना है तो लैटिट्यूड इंक्रीज हो रहा है, ठीक है, वो 0.5 डिग्री सी पर लैटिट्यूड है। एक लैटिट्यूड जैसे ही आप पार करेंगे तो 0.5 डिग्री सी कम हो जाएगा। इसका मतलब ये है कि अगर आपको ये मालूम है आप किस लैटिट्यूड पर इस समय मौजूद हैं तो उसके बेसिस पे आप वहाँ के टेम्परेचर भी बता सकते हैं कि लगभग एवरेज वहाँ का टेम्परेचर ओशन का कितना होगा, ठीक है। जैसे कि 22 डिग्री सी आपको मिलेगा 20 डिग्री लैटिट्यूड पे और 14 डिग्री सी मिलेगा आपको 14 डिग्री लैटिट्यूड पे। अगर यहाँ पर 20 डिग्री लैटिट्यूड पे हैं आप तो आपको 20 डिग्री सी टेम्परेचर आसपास मिलेगा। अगर 40 डिग्री के आसपास आप लैटिट्यूड पे पहुँच जाते हैं तो आपको क्या मिलेगा, 14 डिग्री सी, और पोल पे पहुँच जाते हैं तो 0 degree. Okay, average annual temperature for the northern and southern hemisphere are around 90 degree C and 16 degree C. आप जानते हैं क्यों नॉर्दर्न डिग्री का टेम्परेचर ज़्यादा है 19 डिग्री सी के आसपास और साउथ का 16 डिग्री सी, क्योंकि यहाँ पे लैंड एरिया ज़्यादा है जबकि साउदर्न एरिया में आपको लैंड एरिया कम मिलेगा। ओके, इस कारण से टेम्परेचर में ये डिफरेंस देखने को मिला है। ये सभी लोग जानते हैं mostly that maximum temperature of the ocean is always at their surface, ठीक है, क्योंकि ये सन से आने वाली हीट को डायरेक्ट एब्जॉर्ब करता है और फिर धीरे-धीरे वो हीट लोअर सेक्शन में ट्रांसफर हो जाती है, ठीक है, पहले सरफेस पे होगा फिर धीरे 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 ट्रांसफर होगी, वो नीचे की तरफ जाएगी through the process of convection. जो टेम्परेचर या हीट ट्रांसफर होती है इसे हम कन्वेक्शन कहते हैं, क्योंकि जैसे कि मैंने प्रीवियस चैप्टर में आपसे डिस्कशन किया है, कन्वेक्शन में क्या होता है, जो भी कांटेक्ट की बॉडी होती है, सपोज that water, तो वो खुद मूव करने लगती है, ठीक है, वार्म वाटर मूव हो जाता है, उसकी जगह ठंडा पानी ले लेता है, ठीक है, कोल्ड वाटर लेता है। इस तरीके कन्वेक्शन के माध्यम से पूरा पानी धीरे-धीरे गर्म हो जाता है। Okay, result into decrease of temperature with increase depth, ठीक है, जैसे जैसे आप नीचे जाएँगे टेम्परेचर और कम होता जाएगा। तो रेट ऑफ डिक्रीज टेम्परेचर है वो मगर यूनिफॉर्म नहीं है थ्रू आउट, हो सकता है कहीं पे हल्का सा डिफरेंस मीन्स डिफरेंस देखने को मिले, कहीं ज्यादा देखने को मिले, ठीक है, यूनिफॉर्म नहीं, कम होगा मगर यूनिफॉर्म वे में नहीं। Okay, टेम्परेचर गिरता तो बहुत तेजी से है, ठीक है, up to the depth of 200 metre, 200 की डेप्थ तक बहुत तेजी से हम टेम्परेचर गिरेगा, मगर फिर क्या होगा, the rate of decrease of temperature is slow down, धीरे धीरे कम हो जाएगा। ओके, अब टेम्परेचर पे ही कई सारी और चीजें डिसाइड होती हैं ओशन वाटर की, जैसे कि उसमें से एक है salinity. Okay, salinity is a term used to define total content of dissolve salt in sea water. ठीक है, जितना भी टोटल डिसॉल्व है सी में साल्ट, उसको हम उसकी सैलिनिटी कहते हैं। जैसे कि इसको हम कैलकुलेट करते हैं amount of salt in gram dissolve in 1000 gram of sea water. अगर 1000 ग्राम आपने सी वाटर लिया है तो उसमें कितने ग्राम साल्ट है, ठीक है, कितने ग्राम साल्ट मिक्स है, इससे पता चलेगा कि उसकी वाटर की सैलिनिटी कितनी है, ठीक है, या मेजरमेंट निकालने के लिए, जिसको हम पार्ट्स पर थाउजेंड या पीपीटी के रूप में लिखते हैं, एक्सप्रेस करते हैं। जैसे जितने भी सैलिनिटी हुई 35, 40, तो उसको पीपीटी के जैसे कि सेंटीमीटर किलोमीटर लिखते हैं यूनिट, वैसे इस जगह पे हम पीपीटी यूज करते हैं, या इस तरीके से ये सिंबल बना देते हैं। ओके, जैसे कि यहाँ पे आपको कई जगह देखने को मिलेगा। सैलिनिटी बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है या प्रॉपर्टी है सी वाटर की। जैसे कि सैलिनिटी ऑफ 24.7, अगर कहीं पे सी वाटर की सैलिनिटी 24.7 है, has been considered as the upper limit to demarcate brackish water. ठीक है, ये अपर लिमिट है कि यहाँ का पानी खारा है। ठीक है, 24.7 बता दिया जाएगा कि ये खारा पानी है। ओके, अब इस सैलिनिटी को अफेक्ट क्या क्या चीजें करती हैं, जैसे कि इवापोरेशन, प्रेसिपिटेशन। अगर पानी ज्यादा उड़ गया उस जगह से, ठीक है, इवापोरेशन के माध्यम से, तो नमक ज्यादा हो जाएगा, या प्रेसिपिटेशन हो गया मीन्स पानी गिर गया या बर्फ गिरी, ठीक है, ओले गिरे, तो क्या होगा, सैलिनिटी कम हो जाएगी क्योंकि फ्रेश वाटर ज्यादा मिक्स हो जाएगा। जैसे कि रिवर से आने वाला फ्रेश वाटर सैलिनिटी कम कर देता, देता है, या पोलर रीजन से जो फ्रीज है आइस, और या thawing of ice means freeze ice फिर जब मेल्ट होती है, थॉइंग का मतलब मेल्ट, ठीक है, थॉइंग ऑफ आइस, तो फिर क्या होगा, फ्रेश वाटर मिलने की वजह से सैलिनिटी में इफेक्ट पड़ेगा। या तो फिर विंड जो सैलिनिटी को अफेक्ट करती है, जैसे कि area by transferring water to the other area, क्योंकि कोल्ड करंट है या वार्म करंट है, एक जगह से पानी को दूसरी जगह पे ले जाएगी, जिसकी वजह से सैलिनिटी पे इफेक्ट पड़ेगा। Okay, ocean current contribute to the salinity variation.
ठीक है, वही आप बात कर सकते हैं कि विंड के माध्यम से करंट फ्लो होती है। Salinity, temperature and density of water are inter related. ये दोनों ही, तीनों कह सकते हैं हम, सैलिनिटी हो गई, टेम्परेचर हो गया और डेंसिटी हो गई, ये आपस में इंटर रिलेटेड है। जैसे कि अगर हम कोई टेम्परेचर में चेंज लाते हैं या डेंसिटी में चेंज होता है तो वो सैलिनिटी पर भी इम्पैक्ट डालती है of water. Okay, highest salinity आपको मिलेगा जैसे कि लेक वॉन में टर्की में 330, डेड सी में 238, ग्रेट साल्ट लेक 220। तो ये चीजें याद रखिएगा क्योंकि ये कभी-कभी एमसीक्यू टाइप क्वेश्चन में आपसे पूछा जा सकता है कि सबसे हाईएस्ट सैलिनिटी हमें किस वाटर बॉडीज में मिलती है, तो लेक वॉन इन टर्की, ठीक है, जबकि ग्रेट साल्ट लेक में 220। अगर आपको नाम से लग रहा है कि सबसे ज्यादा सैलिनिटी ग्रेट साल्ट लेक में होगी तो ऐसा नहीं है। ओके, हॉरिजॉन्टल डिस्ट्रीब्यूशन सैलिनिटी का एवरेज सैलिनिटी जो अटलांटिक ओशन की है वो 36 है। ये मैं आपको दिखा देता हूँ फिगर, ये देखिए, ठीक है, अटलांटिक ओशन नॉर्दर्न और ये सदर्न 36 के आसपास है। हाईएस्ट सैलिनिटी जो रिकॉर्ड की गई है वो 15 डिग्री और 20 डिग्री लैटिट्यूड के बीच में। ओके, अगर हम ये अर्थ बनाएँ इस तरीके से इक्वेटर, तो ये 15 डिग्री और ये 20 डिग्री, तो 15 डिग्री और 20 डिग्री के बीच में, ठीक है। मैक्सिमम सैलिनिटी जो ऑब्जर्व की गई है between 20 degree north and 30 degree north and 20 degree west to 60 degree west. Okay, मतलब कि इस पोर्शन पे कहीं पर अगर आप जाएँ तो जो रिकॉर्ड किया गया है वो 15 डिग्री और 20 डिग्री के मध्य में, मगर मैक्सिमम जो मिलती है, ठीक है, वो आपको 20 degree north, 30 degree to north and 20 degree west to 60 degree west, इनके बीच में। इस तरीके से अगर हम बनाएँ, फिर से फिगर बना देता हूँ, ये, ये इक्वेटर, ये 20 डिग्री नॉर्थ, इधर यहाँ पे 30 डिग्री नॉर्थ, ठीक है, फिर यहाँ पे इस तरीके से अगर हम कहें 20 डिग्री वेस्ट, कहीं पर भी ले लें, ठीक है, 20 डिग्री वेस्ट से 60 डिग्री वेस्ट, तो इस जगह पे यहाँ पे सैलिनिटी सबसे ज़्यादा मिली है, ठीक है, 37 के आसपास, ठीक है। जनरली यहाँ पे मिलती है ट्वेंटी, 15 से 20 डिग्री लैटिट्यूड के मध्य में, मगर जो मिली है हमें 37 के आसपास, मतलब कि कुछ स्पेशल कंडीशन है इस कारण से, या बाय चांस आप कह सकते हैं, ठीक है।
Gradually decrease toward the north की सैलिनिटी जैसे जैसे आप नॉर्थ की तरफ जाएंगे तो ये कम होती जाएगी क्योंकि फ्रेश वाटर मिलने लगता है, ठीक है। क्योंकि कुछ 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 ऐसे एरियाज होते हैं जो, अ, एक्सेप्शंस होते हैं। जनरली तो ये चीजें यहाँ पे मिलती हैं, जैसे इक्वेटर है, यहाँ पे जनरली टेम्परेचर कम होगा या ज्यादा होगा, ठीक है। मैं कुछ ऐसे एरिया होंगे जो इक्वेटर पे ना मिलने के बावजूद भी यहाँ का टेम्परेचर बहुत ज्यादा होगा, तो कुछ एक्सेप्शंस हैं इस तरीके से। North Sea in spite of its location in higher latitude record higher salinity. अब देखिए नॉर्थ सी जबकि आपको हायर लैटिट्यूड में मिलेगा, ये, ये है नॉर्थ सी हायर लैटिट्यूड में, मगर उसके बावजूद भी यहाँ पे सैलिनिटी ज्यादा है। जो मैं आपसे डिस्कस कर रहा था कि स्पेसिफिक कुछ लोकेशन होती है, ठीक, जहाँ पे आपको वेरिएशन देखने को मिल सकता है। क्यों? क्योंकि जो वाटर ब्रॉट है बाय नॉर्थ अटलांटिक ड्रिफ्ट, जो पानी यहाँ पे आता है वो नॉर्थ अटलांटिक ड्रिफ्ट से आता है, जिसमें सैलिनिटी या नमक <coughs> सॉरी सैलिनिटी ज्यादा होती है, इस कारण से नॉर्थ सी की भी सैलिनिटी बढ़ जाती है, ठीक है। बाल्टिक सी की बात करें हम अगर, तो यहाँ पे लो सैलिनिटी होती है due to influx of river water in a large quantity, क्योंकि यहाँ पे बाल्टिक सी में पानी जो आता है वो रिवर से आता है ज्यादा से ज्यादा, तो इस कारण से यहाँ पे सैलिनिटी कम होती है। जबकि Mediterranean Sea record higher salinity due to high evaporation. Mediterranean Sea में यहाँ पे इस जगह पे ये सैलिनिटी हाई है, क्यों? क्योंकि यहाँ पे इवापोरेशन हाई है, ओके, इस कारण से यहाँ पे सैलिनिटी हाई, क्योंकि ज्यादा से ज्यादा पानी उड़ जाता है, बचता क्या है, नमक नमक, ओके जी। तो इन चीजों को समझते जाइएगा। एक बेसिक फिनोमिना तो लेके चलिएगा चलिएगा, मगर कुछ एक्सेप्शंस भी हैं, उनको भी ध्यान रखिएगा। ये मेरा कहने का मतलब है। Salinity however very low in Black Sea due to enormous fresh water influx by river, जबकि ब्लैक सी में बहुत कम होती है क्योंकि यहाँ पर भी फ्रेश वाटर आता रहता है, ठीक है। जैसे कि मैं आपको लोकेशन दिखा देता हूँ, ये देखिए ये ब्लैक सी है, ओके, फ्रेश वाटर यहाँ रिवर के माध्यम से आता रहता है, इस कारण से यहाँ पे सैलिनिटी कम है। एवरेज सैलिनिटी जो इंडियन ओशियन की है वो 35 पीपीटी है। ये इंडियन ओशन इस जगह पे 35 पीपीटी, ओके, पार्ट पर, ठीक, जी जी ना, हाँ। लो सैलिनिटी जो है trend is observe in Bay of Bengal, ठीक है, जो लो सैलिनिटी आपको बे ऑफ बंगाल में देखने को मिलेगी, क्यों? क्योंकि यहाँ पे रिवर वाटर से बहुत ज्यादा पानी आता है, ठीक है, तो, अ, इंडियन ओशन के कंपैरिजन की यहाँ की सैलिनिटी और कम हो जाती है। जबकि इसके विरुद्ध contrary Arabian Sea shows higher salinity due to high evaporation and low influx of fresh water. जबकि जो अरेबियन सी है ये यहाँ पे सैलिनिटी हाई है क्योंकि यहाँ का इवापोरेशन हाई है। इवापोरेशन हाई होने की वजह से यहाँ पे नमक नमक बच जाने की वजह से सैलिनिटी बढ़ गई है, ठीक है, ये चीजें हैं। वर्टिकल डिस्ट्रीब्यूशन अगर हम सैलिनिटी की बात करें तो सैलिनिटी चेंज विद डेप्थ, जैसे जैसे हम नीचे जाएँगे, ठीक है, नीचे की तरफ ओशन में, तो सैलिनिटी क्या होती है, चेंज होती है, but way it change depend upon the location of the sea. Change तो होगी मगर डिपेंड करती है कि सी की लोकेशन क्या है। जैसे कि salinity at the surface increase by the loss of water to ice और इवापोरेशन, या तो आइस में कन्वर्ट हो जाएगा पानी सरफेस का, या तो इवापोरेशन हो जाएगा तो सैलिनिटी हाई हो जाएगी। जबकि decrease by input of fresh water, और जब फ्रेश वाटर नदियों से आएगा या आइस मेल्ट होगी तो सैलिनिटी कम हो जाएगी, ठीक है। Salinity at depth is very much fixed, जैसे जैसे आप नीचे जाएँगे तो सैलिनिटी फिक्स्ड हो जाती है, ज्यादा वेरिएशन देखने को नहीं मिलेगा। एक्सेप्शन क्या है कि किस लोकेशन पे है वो, okay. There is no way that water is lost और साल्ट इज एडेड, ना तो यहाँ पे वाटर लॉस्ट होता है ना तो साल्ट ऐड होता है, तो सैलिनिटी फिक्स्ड रहेगी। Low salinity water rest above the highest salinity dense water. Low salinity water क्या होगा, वो हाईएस्ट सैलिनिटी डेंस वाटर के ऊपर अबव फ्लोट करेगा, ठीक है, ध्यान रखें। Low salinity water rest above the highest salinity dense water. Highest salinity dense water है डेफिनेटली हैवी होने की वजह से नीचे होगा, low salinity fresh water light होने की वजह से ऊपर होगा, बेसिक फिनोमिना। ठीक, सैलिनिटी इंक्रीज होती है डेप्थ के साथ। There is a distinct zone called the halocline, ठीक है, where the salinity increase sharply. एक हेलोक्लाइन, अ, जोन है, अगर हम ये सेपरेशन करें, जहाँ से सैलिनिटी तेजी से बढ़ती है, ठीक है, जो सैलिनिटी होगी वो रेट ऑफ इंक्रीज ज्यादा हो जाएगा अगर हम इसको हेलोक्लाइन बाउंड्री कहें तो। थर्मोक्लाइन था टेम्परेचर से रिलेटेड, हेलोक्लाइन है सैलिनिटी से रिलेटेड, ध्यान रखिएगा इन चीजों को। Increase salinity of sea water cause its density to increase. हाँ, स्वाभाविक सी बात है, अगर सैलिनिटी बढ़ेगी तो डेंसिटी भी बढ़ेगी, ओके, हैवी होगा तो डेंसिटी तो बढ़ेगी बढ़ेगी। High salinity sea water generally sink below the low salinity water, ये मैं आपको बता चुका हूँ, और इसकी वजह से स्ट्रेटिफिकेशन होता है। इसी प्रोसेस को आप स्ट्रेटिफिकेशन भी कह सकते हैं कि लो सैलिनिटी वाटर फ्लो करता है हायर सैलिनिटी वाटर के ऊपर, इसी को हम स्ट्रेटिफिकेशन कहते हैं इस प्रोसेस को, ओके। सो इस चैप्टर में इतना ही। आपको इस चैप्टर की जितनी भी पीडीएफ पर डिस्कशन हुआ है वो आपको Mybook Lo ऐप से डाउनलोड कर सकते हैं। Thank you for watching this video, thank you so much.